हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 8 फरवरी से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के किस शिक्षण संस्थान ने निगाता विश्वविद्यालय जापान के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, IIT BHU ने। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस संस्थान में ड्रोन ऑपरेटर प्रशिक्षण कोर्स आरंभ किया जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, IIT Kanpur में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने इंग्लैंड को 4 विकेट से हराकर अंडर 19 विश्व कप 2022 का खिताब जीता? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, भारत ने। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट 1 ईयर की अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इस PDF में हमने जनवरी से लेकर के दिसंबर 2021 तक उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को विस्तार पूर्वक बताया है। और दोस्तों, इसके साथ ही अगर आपको जनवरी, जनवरी 2022 की उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, PDF डाउनलोड करने में अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, 100 वनडे मैच खेलने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बनने का रिकॉर्ड किसके नाम पर है, जिन्हें वर्ष 2007 में अर्जुन अवार्ड और 2014 में पद्मश्री से नवाजा जा चुका है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Anjum Chopra का। अगला क्वेश्चन है, काला घोड़ा फेस्टिवल 2022 फरवरी में कब से कब तक मनाया जा रहा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, 5 फरवरी से 13 फरवरी तक। अगला क्वेश्चन है, 24वें शीतकालीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत कहाँ हुई? तो जो 24वें शीतकालीन ओलंपिक खेल हैं इसकी शुरुआत हुई है चीन के बीजिंग में, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मिले हिमालय से 3 गुना ऊंचे पहाड़ को वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, super mountain.
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में ओपन एयर क्लासरूम पराय शिक्षालय शुरू किया जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, पश्चिम बंगाल में। अगला क्वेश्चन है, 5 फरवरी 2022 को पंडित भीमसेन जोशी की कौन सी जयंती मनाई गई? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, सौवीं जयंती। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, यूपी मेट्रो रेल कॉरपोरेशन किस मेट्रो में mobile phone online ticket booking की सुविधा शुरू कर रहा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Kanpur metro में। क्यूआर कोड टिकट से यात्रा की सुविधा देने के बाद अब Uttar Pradesh metro rail corporation Kanpur में कानपुर मेट्रो के नाम से ऐप लॉन्च करने जा रहा है। इसके जरिए ऑनलाइन भुगतान करके टिकट लिया जा सकेगा। मोबाइल स्क्रीन पर ही क्यूआर कोड आ जाएगा, जिसे ऑटोमेटिक फेयर कलेक्शन गेट से टच कर प्लेटफॉर्म पर पहुंचा जा सकेगा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रदेश में ऐसा पहली बार होने जा रहा है जब यात्री मेट्रो का टिकट जो है वो ऑनलाइन जरिए से ले सकते हैं। और किस मेट्रो में ये सुविधा शुरू की जा रही है? तो कानपुर मेट्रो में। और इसके लिए जो है Uttar Pradesh metro rail corporation एक ऐप लॉन्च करने जा रहा है। तो यहाँ से आपको अच्छे से ध्यान रखना है क्योंकि पहली बार उत्तर प्रदेश में ऐसा हो रहा है जब मेट्रो के लिए ऑनलाइन भुगतान किया जा सकेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्वर साम्राज्ञी लता मंगेशकर जी का निधन हुआ है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस सम्मान से सम्मानित हुई थी? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, अवध रत्न पुरस्कार। उन्नीस सौ पचानवे में जब 9 अप्रैल को लता मंगेशकर पहली और आखिरी बार लखनऊ पहुंची थी तो यहां उन्हें अवध रत्न से सम्मानित किया गया था। अवध रत्न सम्मान समिति के महामंत्री अतहर नबी ने इस सम्मान के लिए आमंत्रित किया था। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है कि जो लता मंगेशकर हैं जिनका हाल ही में निधन हुआ है, तो उन्हें जो है उत्तर प्रदेश की ओर से अवध रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया था। कब किया गया था? तो उन्नीस सौ पचानवे में उन्हें सम्मानित किया गया था। और दोस्तों लता मंगेशकर के बारे में अगर देखें कि इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, तो 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को, 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में इनका जन्म हुआ था। और दोस्तों लता मंगेशकर जो है इन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। तो भारत रत्न इन्हें कब दिया गया था? तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है। भारत रत्न जो है इन्हें दिया गया था कब? 2001 में। और भारत रत्न के अलावा जो है और भी कई सारे सम्मान से सम्मानित किया गया। तो कौन कौन से? तो फिल्म फेयर पुरस्कार जो है इन्हें कई बार दिए गए, उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ चौरानवे में इन्हें जो है फिल्म फेयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
इसके अलावा जो है राष्ट्रीय पुरस्कार में अगर देखा जाए तो उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर और 1990 में इन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया। दोस्तों इन्हें पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया। तो कब दिया गया था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में, ध्यान रखना है उन्नीस सौ उनहत्तर में इन्हें पद्म भूषण दिया गया। कौन सा पुरस्कार? पद्म भूषण दिया गया। और इसके अलावा इन्हें पद्म विभूषण कब दिया गया? तो विभूषण भी आपको ध्यान रखना है, तो पद्म विभूषण दिया गया था इनको कब? 1999 में। ठीक है, ये चीजें ध्यान रखनी है कि भारत रत्न 2001 में दिया गया, पद्म भूषण उन्नीस सौ उनहत्तर में और पद्म विभूषण 1999 में इन्हें दिया गया था। और दोस्तों इसके अलावा भी इन्हें कई सारे सम्मान से सम्मानित किया गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है जो कि आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार से आजीवन कारावास की समय पूर्व रिहाई की नीति पर पुनर्विचार करने का निर्देश किसके द्वारा दिया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा। फरवरी 2022 को सर्वोच्च न्यायालय ने उत्तर प्रदेश सरकार से आजीवन कारावास की समय पूर्व रिहाई की नीति पर पुनः विचार करने का निर्देश दिया। 2021 की नीति के अनुसार सभी दोषी जिन्होंने 60 साल की आयु पूरी कर ली है और बिना किसी छूट के 20 वर्ष और छूट के साथ 25 वर्ष जेल में बिता चुके हैं तो उन्हें समय पूर्व रिहा किया जा सकता है। राज्य सरकार द्वारा बनाई गई इस नीति के तहत दोषियों की समय पूर्व रिहाई के लिए संविधान के अनुच्छेद 161 के तहत प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग किया गया है। तो अभी जो है सर्वोच्च न्यायालय ने उत्तर प्रदेश सरकार से आजीवन कारावास की समय पूर्व रिहाई की नीति पर पुनः विचार करने का निर्देश दिया है। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, किसने? सुप्रीम कोर्ट ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने दुनिया के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Sourav Ganguly ने। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरव गांगुली ने जयपुर में दुनिया के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी। जयपुर का अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम भारत का दूसरा और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम होगा। यानी दोस्तों जो सौरव गांगुली हैं बीसीसीआई के अध्यक्ष, इन्होंने जो जयपुर में दुनिया के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी वो भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम होगा। जयपुर में ये 100 एकड़ से अधिक भूमि पर जयपुर दिल्ली बाईपास पर राजस्थान क्रिकेट अकादमी द्वारा नया अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम बनाया जाएगा। इस स्टेडियम में अगर बैठने की बात की जाए कि कितने दर्शक इसमें बैठ सकते हैं तो पचहत्तर हजार दर्शक इसमें बैठ सकते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे आपको अच्छे से ध्यान रखना है। आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम जो है उसकी आधारशिला कहाँ पर रखी गई, तो ये कहाँ पर रखी गई है? राजस्थान के जयपुर में।
अब दोस्तों अगर बात की जाए कि दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहां पर है, तो दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम हमारे देश भारत में है। ठीक है, नाम क्या है तो नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम उसका नाम है। पहले इसका नाम था मोटेरा स्टेडियम, लेकिन हाल ही में इसका नाम बदला गया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर इसका नाम रखा गया। ये है कहां पर, तो ये अहमदाबाद में, गुजरात के अहमदाबाद में स्थित है। इसमें अगर बात की जाए कि कितने दर्शक इसमें बैठ सकते हैं, तो एक लाख बत्तीस हजार, एक लाख बत्तीस हजार दर्शक जो है इसमें बैठ सकते हैं मोटेरा स्टेडियम, जिसका नाम क्या हो गया है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम। ठीक है, नाम ध्यान रखना है इसका क्या है, तो भाई नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी स्टेडियम, नरेंद्र मोदी स्टेडियम इसका नाम है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। दोस्तों दूसरा क्रिकेट स्टेडियम की अगर बात की जाए कि दूसरा कौन सा है, तो ऑस्ट्रेलिया का मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड, ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, जहां पर दर्शकों की अगर बात की जाए कि कितने दर्शक एक साथ बैठ सकते हैं, तो एक लाख चौबीस दर्शक जो है उसमें बैठ सकते हैं। ठीक है, तो ये भी आपको अच्छी तरीके से ध्यान रखनी है, पहला, दूसरा और तीसरा दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने कितने स्थानों के नाम बदलने की मंजूरी दी? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, तीन स्थानों की। भारत सरकार ने मध्य प्रदेश में तीन स्थानों, होशंगाबाद नगर को नर्मदापुरम, शिवपुरी को कुंडेश्वर धाम और बाबई को माखन नगर के रूप में नामित करने की मंजूरी दी। 2021 में शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व वाली मध्य प्रदेश की सरकार ने मध्य प्रदेश में तीन स्थानों का नाम बदलने का प्रस्ताव रखा। नाम बदलने की मंजूरी गृह मंत्रालय द्वारा दी गई थी। प्रसिद्ध पत्रकार और कवि माखनलाल चतुर्वेदी के नाम पर बाबई का नाम बदल करके क्या रखा गया, तो माखन नगर किया गया। माखनलाल चतुर्वेदी के बारे में अगर देखें तो इनका जो जन्म है वो एमपी के यानी मध्य प्रदेश के बाबई में हुआ था। सरकार ने उन्नीस सौ बानवे में माखनलाल के नाम पर भोपाल में पत्रकारिता और संचार के एक राष्ट्रीय विश्वविद्यालय का भी नाम रखा है। तो दोस्तों यहाँ से आपको काफ़ी चीज़ें अच्छे से ध्यान रखनी है कि जो मध्य प्रदेश है तो वहाँ के तीन स्थानों का नाम बदला गया। कौन कौन से, तो होशंगाबाद नगर को नर्मदापुरम किया गया, शिवपुरी को कुंडेश्वर धाम किया गया और बाबई को माखन नगर किया गया। और जो बाबई है इसका नाम माखन नगर किसके नाम पर किया गया, तो माखनलाल चतुर्वेदी जो कि एक प्रसिद्ध पत्रकार और कवि रहे, इनके नाम पर इसका माखन नगर नाम किया गया। और इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि जो माखनलाल चतुर्वेदी हैं तो इनके नाम पर मध्य प्रदेश में एक राष्ट्रीय विश्वविद्यालय का भी नाम किया गया था उन्नीस सौ बानवे में।
और दोस्तों जो माखनलाल चतुर्वेदी हैं, इनका जन्म भी कहाँ पर हुआ है? तो मध्य प्रदेश के बाबई में इनका जन्म हुआ है, जिस वजह से इसका नाम जो है माखन नगर किया गया। तो तीनों अच्छे से ध्यान रखने हैं, होशंगाबाद, शिवपुरी और बाबई को। अगला क्वेश्चन है, विकलांग व्यक्तियों के लिए कौन सा भारत का पहला एआई आधारित जॉब प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Swaraj Ability. भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी हैदराबाद ने स्वराज बिल्टी का बीटा संस्करण लॉन्च किया है, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा संचालित एक जॉब पोर्टल है, जो विकलांग लोगों को प्रासंगिक कौशल हासिल करने और नौकरी खोजने में मदद करता है। मंच नौकरी चाहने वालों के प्रोफाइल का विश्लेषण करेगा और उन कौशलों का सुझाव देगा जिनकी उन्हें पात्र बनने की आवश्यकता होगी। इस चुनौती को संबोधित करने वाला एक मंच आबादी के इस कमजोर वर्ग की मदद करेगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी हैदराबाद ने स्वराज बिल्टी का बीटा संस्करण लॉन्च किया, जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा संचालित है और ये एक क्या है, जॉब पोर्टल है, जो कि विकलांग लोगों को नौकरी खोजने में मदद करता है। तो अगर पूछा जाए कि स्वराज बिल्टी क्या है, तो ये एक जॉब पोर्टल है जो कि विकलांग लोगों की मदद करता है नौकरी खोजने में। अगला क्वेश्चन है, लॉन्च उपन्यास अथर्व द ओरिजिन के लेखक कौन है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Ramesh Tamilmani. Ramesh Tamilmani ने अपना उपन्यास अथर्व द ओरिजिन लॉन्च किया। विरजू स्टूडियोज ने मिडास डील्स प्राइवेट लिमिटेड के सहयोग से अपनी ग्राफिक उपन्यास अथर्व द ओरिजिन का मोशन पोस्टर जारी किया। इस ग्राफिक उपन्यास में क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी को सुपर हीरो अथर्व के रूप में चित्रित किया गया था। इस उपन्यास में 150 से अधिक संजीव चित्रण हैं जो कि मनोरंजक रसपूर्ण कथा को प्रस्तुत करते हैं। इस पुस्तक को आदि कलाराज और अशोक मनोर ने प्रोड्यूस किया है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो उपन्यास है अथर्व द ओरिजिन, ये किसका उपन्यास है? तो रमेश थमिलमणि का ये उपन्यास है। और दोस्तों ये जो उपन्यास है अथर्व द ओरिजिन, इसमें किस क्रिकेटर को सुपर हीरो के रूप में दर्शाया गया? तो आपको ध्यान रखना है महेंद्र सिंह धोनी को। तो यहाँ पर आपको महेंद्र सिंह धोनी और रमेश थमिलमणि दोनों का नाम अच्छे से ध्यान रखना है। और उपन्यास क्या है? तो अथर्व द ओरिजिन. अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2021 में भारत के व्यापार भागीदार के रूप में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका ने वर्ष 2021 में 112.3 बिलियन डॉलर के व्यापार के साथ भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार देश बनने का दर्जा हासिल किया। भारत के शीर्ष 10 व्यापारिक भागीदारों की सूची में अमेरिका, चीन, संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, Switzerland, Hong Kong, Singapore, Iraq, Indonesia और दक्षिण कोरिया शामिल हैं। जबकि अमेरिका के बाद चीन भारत के साथ व्यापार के मामले में 110.4 अरब डॉलर था।
तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार देश कौन सा रहा वर्ष 2021 में, तो वो रहा है संयुक्त राज्य अमेरिका, जिसके साथ भारत ने 112.3 बिलियन डॉलर का व्यापार किया है। और अगर दूसरे नंबर पर बात की जाए तो दूसरे पर है चीन और तीसरे पर है संयुक्त अरब अमीरात। दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए की अगर बात की जाए कि इसके वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है, तो जो बाइडेन वर्तमान में अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं और अमेरिका की जो वाइस प्रेसिडेंट है यानी उपराष्ट्रपति हैं वो कौन है, तो भारतीय मूल की कमला हैरिस अमेरिका की उपराष्ट्रपति हैं। अमेरिका की करेंसी क्या है, तो अमेरिकी डॉलर अमेरिका की करेंसी है। और अमेरिका की कैपिटल क्या है, तो वॉशिंगटन डीसी अमेरिका की कैपिटल है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुता दिवस कब मनाया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, 4 फरवरी को। 4 फरवरी को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुता दिवस मनाया गया। इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य विभिन्न संस्कृतियों, धर्मों या विश्वासों के बारे में लोगों के बीच जागरूकता बढ़ाना और सहिष्णुता को बढ़ावा देना है। अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुता दिवस 2022 की थीम क्या रही, तो ह्यूमन फ्रेटर्निटी इन एक्शन 2022 की अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुता दिवस की थीम रखी गई। मानव बंधुता का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2021 में मनाया गया था। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि हर साल 4 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुता दिवस मनाया जाता है। और इसके अलावा जो है 4 फरवरी को और कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है विश्व कैंसर दिवस जो है 4 फरवरी को मनाया जाता है। तो दोनों दिवस 4 फरवरी को मनाए जाते हैं, विश्व कैंसर दिवस और अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुता दिवस। और इस वर्ष की अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुता दिवस की थीम भी आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एनसीईआरटी का निदेशक किसे नियुक्त किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, professor Dinesh Prasad Saklani को। प्रोफेसर दिनेश प्रसाद सकलानी को राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी एनसीईआरटी, इसका फुल फॉर्म क्या है, तो national council of educational research and training, NCERT का फुल फॉर्म है। इसका नया निदेशक नियुक्त किया गया है। उन्होंने हृषिकेश सेनापति का स्थान लिया है, जिन्होंने एक साल पहले अपना कार्यकाल समाप्त किया था। नए निदेशक को पदभार ग्रहण करने की तिथि से 5 वर्ष की अवधि के लिए या 65 वर्ष की आयु प्राप्त करने तक या अगले आदेश तक जो भी पहले होगा तो उसके लिए इन्हें चुना गया है। ठीक है, तो ध्यान रखना है कि एनसीईआरटी के नए निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया, तो प्रोफेसर दिनेश प्रसाद सकलानी को। और दोस्तों इनका कार्यकाल कितना रहेगा, तो पदभार ग्रहण करने की तिथि से 5 वर्ष की अवधि के लिए या फिर इनकी आयु के 65 वर्ष तक या फिर अगले आदेश तक, जो भी पहले होगा तो उस अवधि तक इन्हें नियुक्त रखा जाएगा। तो यहां से आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि एनसीईआरटी के नए निदेशक बन गए हैं कौन, प्रोफेसर दिनेश प्रसाद सकलानी। तो दोस्तों ये थे 8 फरवरी से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था।
तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था, हाल ही में स्टैचू ऑफ इक्वलिटी का अनावरण किसने किया? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर बी था, नरेंद्र मोदी। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन। हाल ही में महान गायिका लता मंगेशकर का निधन हो गया, इन्हें किस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? ऑप्शन नंबर ए है 2001, बी है 2004, सी है 2008 और डी है 2013। इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.